मैं जी अलाद शर्मा, गाओं टिक्री और ब्लॉक ठेवका रहने वाला हूँ मैंने SPNF की ट्रेनिंग 2009 में 2009 से की उसके बाद इस खेती को शुरू करने की सोची और 2019 से मैं SPNF खेती में जुड़ा और उस खेती को शुरू करने से सबसे पहले मैंने फुलगोबी, फ्रासबीन और कैपसीकम रेड यलो ग्रीन होस में इस खेती को शुरू किया और इस खेती से मुझे प्रोडक्शन में भी काफी फरक पड़ा और मेरा प्लांट जो तीन-चार मीने चलता था कैपसीकम का वो पांच-छे मीने तक उसके लाइफ लॉंग हो गई और इस सबसे मेन मेनिफेटी है हुआ मेरे को जो मेरा खर्चा था जो क्रॉप के उपर खर्चा रहा था पर क्रॉप वो खर्चा मेरा कम हो गया और जो खर्चा मेरा ग्रीन होस में 15-20,000 द्वाई और खाद में लगता था वो चीज मेरी आज की डेट में 2-3,000 पे आ गई और इस से मेरे जो आमदनी है बढ़ गई मैं खिसान लोगों से अग्रह करता हूँ कि वो इस खेती की तरफ आए, सबसे बड़ी बात ये कि इस खेती से हमें खिसानों को तो फायदा हुआ, मुझे भी फायदा हुआ, जो खाने वाले उन लोगों को भी फायदा हुआ, खुद भी जहरमुक्त फसल हुगाए और इस का एक शेविर लगा था अपने यहाँ कुफरी में लि तो वा मैंने बाग लिया था उस में अक्तुबर महिने में उसके बाद जब नवापिस आया जी तो मैंने अपना ये पाले-करवीजी से अपना सबजी का काम शुरू किया, और अपना मुझे लगा की इस में कुछ तो मुझे बहुत सारा मेहनत करनी पड़ी और मेहनत का नतीजा भी अच्छा ही राजी इससे मुनाफ़ा ही लगा जी मुझे लागत मतलब बहुत कम हो गई है जी जो लागत का मुल्य है वो हमारी सह फसलों से ही निकल जाता है जी जो हमारी मेन फसल है वो बिलकुल मतलब शुद्ध मुनाफ़े के रूप में हमारे को बचती है जी बाकी थोड़ा मैं किसानों को ये बताना चाहूंगा कि इस वीदी से ह क्रिशी करने में फायदा है अधरवाइस तो हम घाटे में ही जाएंगे और अब तो मैं अब काफी experience भी हो गया जी इस में अब पैदावार मेरी सही हो गई है जी लगवक ज्यादा ही हो गई है फटिलाइजर से और अब तो मैं अबने साथ काफी किसानों को जोड़ रहा हूं जी जोड़ भी चुके है काफी